अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, तो फाइनली आप लोगों का एक बार फिर से welcome हो गया Hi Saddam YouTube channel पे। अगर आप जानना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं कि आपके नाम पे, आपके आईडी पे कितना सिम चल रहा है, तो आप आसानी से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं और उसे बंद भी करा सकते हैं जो भी फालतू आदमी आपका सिम चला रहा है, आपके नाम पे चला रहा है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है आप सिम लेने जाते हैं मार्केट से तो आप एक सिम लेकर चले आते हैं, लेकिन आपके आईडी का जेरोक्स करके, डुप्लीकेट करके उस पर सिम निकालकर लोगों के साथ बेचा जाता है। जिनके पास आईडी नहीं होता है उनसे काफ़ी पैसा लेकर, ज़्यादा पैसा लेकर उनके हाथों बेचा जाता है और वो इस्तेमाल करता है। जो भी कुछ उस सिम के जरिए किया जाएगा, अगर कोई गलत होता है तो आप पकड़े जाएंगे, क्योंकि आपके नाम पे वो सिम चल रहा है। तो लोगों को पता ही नहीं होता है कि मेरे नाम पे इतना सिम चल रहा है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आप लोग किसी भी कंपनी का सिम चेक कर सकते हैं ऑनलाइन और उसे बंद भी करा सकते हैं। अगर आप चाहेंगे कि ये सिम तो मैं नहीं चलाता हूँ तो आप उसे बंद भी करा सकते हैं, क्योंकि मैं एक साल पहले काफ़ी लोगों का सिम ऑनलाइन बंद कराया था और वो बंद भी हो जाता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आप लोग ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को हमेशा के लिए ऑल पे क्लिक करके आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन जान सकते हैं, क्योंकि हमेशा आप लोगों के काम की चीज़ लाता रहता।
तो हम आ चुके हैं मोबाइल डिस्प्ले पे। तो सबसे पहले Citc application को डाउनलोड करना पड़ेगा। ऑनलाइन बंद कराने का यही तरीका है। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं इस एप्लीकेशन को और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप गूगल से भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपके पास अफसर आईडी नहीं है तो गूगल में जाके सर्च करें Citc, तो वहाँ पे आपसे इकामा नंबर मांगा जाएगा, वहाँ पे आप डालकर ओपन कर सकते हैं इसको। लेकिन अगर आपके पास अफसर आईडी है तो यहाँ पे क्लिक करना है, डायरेक्ट एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। ये सबसे आसान सा तरीका, बेस्ट तरीका है। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं लॉगिन, तो यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका अफसर आईडी का यूज़र नेम या यहाँ पे यूज़र नेम मालूम नहीं तो इकामा नंबर डाल दे और नीचे पासवर्ड डाल दे। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ लॉगिन पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद आपके नंबर पे एक कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे दर्ज करना है। तो देख सकते हैं मेरे नंबर पे कोड आ चुका है, तो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करें तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा अकाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पे और भी चीज़ बहुत सारा ऑप्शन आता है, आप कोई भी चीज़ यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे रिपोर्ट्स का ऑप्शन है, रिपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिम के बारे में मुझे जानना है कि मेरे आईडी पे कितना सिम निकला हुआ है, कौन-कौन इंसान के कौन-कौन नंबर चला रहा है, तो नंबर के साथ में यहाँ पे शो होता है। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं ओपन सर्विस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक करें। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा। तो मेरे नाम पे पहले दो सिम था, मैं खुद निकाला था और मैंने एक को पहले ही इसका बंद करने का तरीका बताया था, तो मैंने बंद करके दिखाया। उस सिम को मैं पहले ही ऑनलाइन बंद कराया था तो बंद हो गया, लेकिन एक सिम मेरे नाम पे अभी भी चल रहा है, यानी मैं खुद चला रहा हूँ। अगर आप लोग चेक करेंगे तो आपके नाम पे काफ़ी सिम चलता हुआ, क्योंकि एक आदमी के नाम पे मैं चेक किया था, उसके नाम पे पाँच सिम था, बाद में मैंने उसको बंद कराया तो चार सिम बंद हो गया, एक सिम बाकी रह गया। तो आप अगर बंद कराना चाहते हैं तो ये भी काम आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरे नाम पे सिम है और ये एक्टिव है, यानी चल रहा है, ये नंबर है। अगर आपके सिम या आपके आईडी पे इस तरह से दिखता है, यहाँ से लाइन में नंबर दिखेगा, किस कंपनी का है, मोबाइली है, जेन है, एस टी सी है, लेबरा है, हर क्वालिटी का आपके सामने में डिटेल्स आ जाएगा। अगर आप इसे बंद कराना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे सबमिट कंप्लेंट पे क्लिक करें, नीचे यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करने के बाद कैंसिल नंबर सर्विस पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे नंबर सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे क्लिक करके अगर आप कोई और सिम का सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा। तो मेरे नाम पे एक ही सिम है, तो यहाँ पे मैं बंद नहीं कराना चाहता हूँ, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या करना होता है, तो आप समझ जाएंगे। तो यहाँ नंबर पे क्लिक करें और नंबर पे क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है, तो यहाँ पे फिर से क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करने के बाद इंटरनेट वाला सिम है या वॉइस वाला है, जो नॉर्मल इंसान चलाता है, कोई इंसान सिर्फ इंटरनेट के लिए ख़रीदता है, तो यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं कोई भी ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन है, यहाँ पे नीचे भी क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं कैंसिल your suspend number, तो यहाँ पे क्लिक कर दे, रिक्वेस्ट चला गया। उसके बाद यहाँ पे तीर के निशान पे क्लिक करना है। तीर के निशान पे क्लिक करेंगे तो फिर से यहाँ पे ऑप्शन आएगा, कोई चीज़ अगर आप डिटेल्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्या है नहीं है, यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्लस के निशान पे क्लिक करके कोई भी फ़ोटो है आप सेट कर सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कोई भी इसमें से ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, जो भी मसला आपके साथ हो तो यहाँ पे सेट कर सकते हैं, या अदर पे क्लिक करके इसे अदर पे रहने दें, या यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ से कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई मसला नहीं। जब मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ टिक के निशान पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद कुछ इस तरह से आएगा, तो यहाँ टिक का निशान है, दोबारा क्लिक करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। एक हफ्ता के अंदर में ये बंद कर दिया जाता है। कोई कोई सिम अगर आप सही से डिटेल्स नहीं डालेंगे तो वो नहीं बंद होगा, नहीं तो बंद कर दिया जाता है। इस तरह से आप बंद कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छा लगे, इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। कोई सवाल हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं।